जय सिया राम। शैक्षिक पटल पर आपका स्वागत है। मैं DrSunita Mishra.
पशुपतिनाथ मंदिर में नंदी के दर्शन क्यों नहीं करना चाहिए, आइए जानते हैं। भारत सहित पूरी दुनिया में भोलेनाथ के सैकड़ों मंदिर और तीर्थ स्थान मौजूद हैं, जो अपने चमत्कारों और धार्मिकता के कारण विश्व प्रसिद्ध है। वैसे तो भोलेनाथ के अनेकों नाम हैं, उन्हीं में एक नाम है पशुपति मंदिर। यह मंदिर शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है। इस मंदिर के विषय में कहा जाता है कि आज भी यहाँ पर भगवान शिव विराजमान हैं। पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल की राजधानी काठमांडू से 3 किलोमीटर उत्तर पश्चिम देवपाटन गांव में बागमती नदी के तट पर स्थित है। यह मंदिर भगवान शिव के पशुपति स्वरूप को समर्पित है। यूनेस्को विश्व सांस्कृतिक विरासत स्थल की सूची में सम्मिलित भगवान पशुपतिनाथ का यह मंदिर नेपाल में शिव का सबसे पवित्र मंदिर माना जाता है। यह मंदिर हिंदू धर्म के 8 पवित्र स्थलों में से है। नेपाल में यह भगवान शिव का सबसे पवित्र मंदिर है। जानिए इस मंदिर से जुड़े कुछ रहस्यों के विषय में, जिन्हें जानकर आप भी आश्चर्यचकित रह जाएंगे। भगवान शिव के पशुपति स्वरूप को समर्पित इस मंदिर में दर्शन के लिए हर साल लाखों की संख्या में भक्त आते हैं। इस मंदिर में भारतीय पुजारियों की संख्या सबसे अधिक है। सदियों से परंपरा चली आ रही कि मंदिर में 4 पुजारी, मुख्य पुजारी दक्षिण भारत के ब्राह्मणों में से रखे जाते हैं। पशुपतिनाथ मंदिर को 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक केदारनाथ का आधा भाग माना जाता है, जिसके कारण इस मंदिर का महत्व और बढ़ जाता है, साथ ही शक्ति भी बढ़ जाती है। इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग के पांचों मुखों के गुण अलग अलग हैं। जो मुख दक्षिण की ओर है उसे अघोर मुख कहा जाता है, पश्चिम की ओर मुख को सद्योजात, पूर्व की ओर मुख को तत्व पुरुष और अर्धनारीश्वर कहा जाता है। जो मुख ऊपर की ओर है उसे ईशान मुख कहा जाता है। यह निराकर मुख है। यही भगवान पशुपतिनाथ का श्रेष्ठतम मुख है। यह शिवलिंग बहुत ही कीमती चमत्कारी है। माना जाता है कि यह शिवलिंग पारस के पत्थर से बना है। पारस का पत्थर ऐसा होता है जो लोहे को भी सोना बना देता है। पशुपतिनाथ मंदिर में चारों दिशाओं में एक मुख और एक मुख ऊपर की ओर है। हर मुख के दाएं हाथ में रुद्राक्ष माला और बाएं हाथ में कमंडल मौजूद है। इस मंदिर में बाबा के प्रकट होने के पीछे पौराणिक कथा है।
इसके अनुसार जब महाभारत के युद्ध में पांडवों द्वारा अपने ही रिश्तेदारों का रक्त बहाया गया तब भगवान शिव उनसे बेहद नाराज हो गए। श्री कृष्ण के कहने पर भगवान शिव से माफी मांगने पांडव निकल पड़े। गुप्त काशी में पांडवों को देखकर भगवान शिव वहां से विलुप्त होकर एक अन्य स्थान पर चले गए। आज उस स्थान को केदारनाथ कहा जाता है। शिव का पीछा करते करते पांडव केदारनाथ पहुंच गए, लेकिन भगवान शिव उनके आने से पहले भैंसे का रूप लेकर वहां खड़े भैंसों के झुंड में शामिल हो गए। पांडवों ने महादेव को पहचान तो लिया, लेकिन भगवान शिव भैंसे के रूप में अपनी भूमि में समाने लगे। इस पर भीम ने अपनी ताकत के बल पर भैंस रूपी महादेव को गर्दन से पकड़कर धरती में समाने से रोक दिया। भगवान शिव को अपने असली रूप में आना पड़ा और फिर उन्होंने पांडवों को क्षमादान तो दिया, लेकिन भगवान शिव का मुख तो बाहर था, लेकिन उनका देह केदारनाथ पहुंच गया। जहां उनका देह पहुंचा वह स्थान केदारनाथ और मुख वाले स्थान पशुपतिनाथ नाम से प्रसिद्ध हो गया। इस मंदिर को लेकर मान्यता है कि अगर आपने पशुपतिनाथ मंदिर के दर्शन किए तो पूरा पुण्य पाने के लिए आपको केदार मंदिर में भी भोले का दर्शन करना पड़ेगा, क्योंकि पशुपतिनाथ में भैंसे के सिर और केदारनाथ में भैंसे की पीठ के रूप में शिवलिंग की पूजा होती है। पशुपति मंदिर को लेकर मान्यता है कि अगर कोई व्यक्ति यहाँ दर्शन के लिए जाता है तो उसे किसी जन्म में पशु की योनि नहीं मिलती। इस मंदिर को लेकर दूसरी मान्यता यह भी है कि अगर आपने पशुपतिनाथ के दर्शन किए हैं तो आप नंदी के दर्शन ना करें, नहीं तो आपको दूसरे जन्म में पशु का जन्म मिलेगा। इस मंदिर के बाहर एक घाट बना हुआ है जिसे आर्य घाट के नाम से जाना जाता है और इस घाट के विषय में कहा जाता है कि सिर्फ इस घाट का ही पानी मंदिर के अंदर जाता है और किसी जगह के पानी को ले जाना मंदिर में वर्जित है। जय पशुपतिनाथ, जय भोले बाबा की। भोले बाबा की महिमा तो अपार है।
अगर आप शैक्षिक पटल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और वीडियो को अंत तक जरूर देखा करें। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने बहुमूल्य सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। आपके सुझावों का, विचारों का हमें इंतज़ार रहता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों में शेयर करें, उनसे सब्सक्राइब करवाएं। धन्यवाद, नमस्कार।